तो दोस्तों आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर 34 दिख रहा है। क्या कह रहा है question? The density of a newly discovered planet is twice that of Earth. The acceleration due to gravity at the surface of planet is equal to that at the surface of Earth if the radius of the Earth is R. The radius of planet will be. तो हमें क्या कर निकालना है, तो रेडियस ऑफ प्लैनेट कितना होता है ये हमें पूछा गया है, ठीक है। और यहाँ पर क्या बोला है, तो density of a planet DP कितना है, ट्वाइस डेंसिटी ऑफ अर्थ बोला गया है, ठीक है। उसके बाद एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वो कितनी बोली है, वो अर्थ के इक्वल है, ये भी बोला गया है। अब हमको R E is equal to R बोला है, रेडियस ऑफ अर्थ जो है वो आर के इक्वल है और आर पी कितना है वो हमको निकालना है, ठीक है। तो आइए इसको सॉल्व करें। तो भाई जी का फॉर्मूला क्या होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का, G into M upon R P square ये होता है, is equal to G into M E upon R E square ये होता है। जी ने जी को मारा, फॉर्मूला क्या बन गया है, M P upon R P square is equal to M E upon R E square, ठीक है। ये आ गया हमारा फॉर्मूला। अब डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, तो वो होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास क्या होता है, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। तो mass of any planet is equal to density of any planet into volume of any planet, ठीक है। अब मास ऑफ एनी प्लैनेट कितना होगा, तो density of any planet into four by three into pi R cube ये होता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम एम पी की वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे, ठीक है। तो ये होती है density of any planet into four by three into pi into R P whole cube divided by R P square. तो यहाँ पर ये तो हमने इधर लिख लिया है। उसमें मास ऑफ अर्थ क्या हो जाएगा, तो density of earth into four by three into pi into radius of earth whole cube divided by radius of earth whole square. इसने इसको मारा, यहाँ पर रेडियस ऑफ अर्थ बच गया। इसने इसको मारा, यहाँ पर रेडियस ऑफ प्लैनेट बच गया। इसने इसको खत्म किया, इसने इसको खत्म किया, तो बच क्या रहा है हमारे पास, तो बच हमारे पास रहा है रेडियस Sorry rho P into R P is equal to rho E into R E बच रहा है। अब हम क्या करेंगे, रो पी की कितना है, ट्वाइस रो ई है, ठीक है, तो यहाँ पर ट्वाइस रो ई डाल देते हैं। आर पी हमको निकालना है, ठीक है, रो ई दिया है और आर ई कितना है, आर, इसने इसको मारा, ठीक है, बच कौन गया है, टू बच गया, twice R P is equal to R बच रहा है, तो आर पी कितना हो जाएगा, तो वो आर बाय टू हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही है, तो डी ऑप्शन सही है, तो डी ऑप्शन पे टिक करो और आगे बढ़ जाओ।